भगवान शिव और माता पार्वती के पुनर्मिलन का पर्व हरतालिका तीज हर महिला के लिए काफी खास होती है। इसे करवा चौथ से भी कड़ा उपवास माना जाता है। इस दिन सुहागन महिलाएं निर्जला उपवास रखकर सोलह श्रृंगार कर पूजा अर्चना करती हैं और दूसरे दिन ही पूजा करने के बाद उपवास पूरा कर जल ग्रहण करती हैं। और इस बार कब मनाई जा रही है हरतालिका तीज, क्या है पौराणिक महत्व और शुभ मुहूर्त, पूजन विधि क्या है, पूजन सामग्री क्या-क्या चाहिए होती है, चलिए देते हैं आपको पूरी जानकारी। नमस्कार, Aaj Ki Khabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। हरतालिका तीज का हिंदू धर्म में बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार हरतालिका तीज भाद्रपद के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाई जाती है। इस बार हरतालिका तीज शनिवार 19 अगस्त 2023 को मनाई जा रही है। अब सभी के मन में शुभ मुहूर्त को लेकर भी सवाल होगा, जिसका जवाब भी हम आपको दे देते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार हरियाली तीज सावन महीने की शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाई जाती है। इस बार तृतीया तिथि की शुरुआत 18 अगस्त को रात आठ बजकर एक मिनट पर हो रही है और इसका समापन 19 अगस्त को रात दस बजकर उन्नीस मिनट पर होगा। उदया तिथि के अनुसार हरियाली तीज 19 अगस्त 2023 यानी शनिवार को ही मनाई जा रही है। इस दिन रवि योग का निर्माण भी होने जा रहा है। रवि योग की शुरुआत 19 अगस्त की रात एक बजकर सैंतालीस मिनट पर हो रही है और समापन 20 अगस्त सुबह पांच बजकर तिरपन मिनट पर हो रहा है। इस दिन महिलाएं पति की लंबी उम्र की कामना के लिए निर्जला व्रत रखती हैं और लड़कियां भी इस दिन अच्छे वर की प्राप्ति के लिए व्रत करती हैं। ऐसी मान्यता है कि महिलाएं अगर इस दिन सच्चे मन से व्रत करती हैं तो उन्हें सौभाग्य की प्राप्ति होती है। इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा की जाती है। ऐसा माना जाता है कि माता पार्वती ने भी भगवान शंकर को पाने के लिए ये व्रत किया था। माना जाता है कि इस दिन मां पार्वती ने शिव जी को कठोर तप-, तपस्या से प्राप्त किया था। इस दिन वृक्ष, नदियों, जल के देवता वरुण की भी उपासना की जाती है। मुख्य रूप से ये त्योहार अच्छे और मनचाहे वर की प्राप्ति के लिए होता है। जिन कन्याओं के विवाह में समस्या हो उनके लिए ये पूजा उपासना विशेष होती है। जिन महिलाओं का विवाह हो चुका है उनको भी इस दिन संयुक्त रूप से शिव पार्वती की उपासना करनी चाहिए। अब हरितालिका तीज का पौराणिक महत्व भी जान लीजिए। हरतालिका तीज का पावन पर्व भगवान शिव और माता पार्वती के पुनर्मिलन के लिए माना जाता है। एक पौराणिक कथा के अनुसार माता पार्वती ने भगवान भोलेनाथ को पति के रूप में पाने के लिए कठोर तप किया था। हिमालय पर गंगा नदी के तट पर माता पार्वती ने भूखे प्यासे रहकर तपस्या की। माता पार्वती की ये स्थिति देखकर उनके पिता हिमालय बेहद दुखी हुए। एक दिन महर्षि नारद भगवान विष्णु की ओर से पार्वती जी के लिए विवाह का प्रस्ताव लेकर आए, लेकिन जब माता पार्वती को इस बात का पता चला तो वो विलाप करने लगी। अब आपको बताते हैं कि क्या है हरतालिका तीज की पूजन विधि।
इस दिन उपवास रखना चाहिए और श्रृंगार करना चाहिए। श्रृंगार में मेहंदी और चूड़ियों का होना जरूरी है। शाम को शिव मंदिर में शिव पार्वती की उपासना करें। मंदिर में घी का बड़ा सा दीपक जलाएं। संभव हो तो मां पार्वती और शिव जी के मंत्रों का जाप करें। पूजा के बाद सौभाग्यवती स्त्री को सुहाग की चीजें दान करें और सौभाग्यवती स्त्री से आशीर्वाद लें। इस दिन काले और सफेद वस्त्रों का प्रयोग करना वर्जित होता है। हरा और लाल रंग सबसे ज्यादा शुभ होता है। हरियाली तीज के पूजन में किन किन सामग्री की जरूरत होती है ये भी नोट कर लीजिए। केले के पत्ते, बेलपत्र, धतूरा, अकौ पेड़ के पत्ते, तुलसी, शमी के पत्ते, काले रंग की गीली मिट्टी, जनेऊ, धागा और नए वस्त्र। माता पार्वती जी के श्रृंगार के लिए चूड़ियां, मोहर, खोल, सिंदूर, बिछुआ, मेहंदी, सुहाग चूड़ा, कुमकुम और कंघी। इसके अलावा पूजा में नारियल, कलश, अबीर, चंदन, तेल और घी, कपूर, दही, चीनी, शहद, दूध और पंचामृत, इन तमाम चीजों की जरूरत होती है। उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। फिलहाल ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए और तमाम ऐसी खबरों के लिए जुड़े रहिए AajKiKhabar के साथ।